Bigg Boss TV reality show को लोग खूब पसंद करते हैं। एक तरफ लोग इस शो का हिस्सा बनने के लिए कड़े प्रयास करते हैं तो दूसरी तरफ कई ऐसे सितारे हैं जो इस शो में दिलचस्पी नहीं दिखाते, यानी इस शो का हिस्सा बनने से इनकार कर देते हैं। कुछ समय पहले खबरें आई थी कि सुमन और राजीव सेन ने बिग बॉस 14 का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया है, तो अब एक और चेहरा इसी कड़ी में शामिल हो गया है। टीवी सीरियल लागे तुझसे लगन, इश्क का रंग सफेद, कुमकुम भाग्य जैसे सुपरहिट शो में नजर आने वाले मिशेल ने भी कुछ इसी तरह का अंदाज दिखाया है। एक इंटरव्यू के दौरान मिशेल ने कहा, मैं अपने बारे में खबरें पढ़कर सरप्राइज हो रहा हूं। ये सच है कि मुझे बिग बॉस 14 के लिए फरवरी में कॉल आया था, तब मैं अपनी शूटिंग में बिजी था, पर फिलहाल अब मेरी बिग बॉस 14 को लेकर कोई भी मीटिंग नहीं हुई है और उसके बाद मेरी कोई भी बात नहीं हुई है। फिर मिशेल से अगला सवाल पूछा गया कि अगर बिग बॉस की टीम की तरफ से आपको दोबारा कॉल आता है तो क्या आप इस घर का हिस्सा बनेंगे? बिग बॉस एक शानदार शो है, लेकिन मैं इसके लिए नहीं बना हूँ। मेरे लिए कोई बिग बॉस नहीं है, मैं खुद ही अपने आप को अपना बॉस मानता हूँ। वैसे भी मुझे लड़ाई करना पसंद नहीं है। मेरे सामने अगर कहीं लड़ाई होती है तो मैं उठकर दूसरे रूम में चला जाता हूँ। मेरा काम बिग बॉस के घर में लोगों को पसंद नहीं आएगा, मुझे दो हफ्ते में ही घर से बाहर निकाल दिया जाएगा। वेल, मिशेल ने तो अपनी बातों के जरिए सीधा कर दिया है मना कि वो बिग बॉस 14 का हिस्सा नहीं बनने जा रहे। इससे पहले सुमन और राजीव ने भी इस घर के मेंबर बनने से कर दिया था इनकार। तो अब देखना रहेगा कि अब कौन-कौन से चेहरे हैं जो बिग बॉस के घर में नजर आएंगे। जानकारी के लिए बता दें कि मेकर्स के द्वारा ये जानकारी दी गई थी कि इस बार बिग बॉस के घर में मोबाइल फोन ले जाने की परमिशन भी मिल सकती है ताकि वो अपने परिवार और लोगों के साथ राब्ता बना सकें। ऐसे बदलाव इस घर में कोरोना महामारी के चलते किए जा सकते हैं, जो कि बिग बॉस के इतिहास में पहली बार किए जाएंगे। वेल, अब देखना यह रहेगा कि कौन-कौन से चेहरे हैं जो बिग बॉस 14 के घर के मेंबर बनेंगे। जो भी बिग बॉस 14 सीजन से जुड़ी अगली जानकारी होगी सबसे पहले आपके साथ साझी करेंगे। इसी तरह बॉलीवुड से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए आप जुड़े रहिए Boogle Bollywood के साथ।